Hello friends, welcome to my channel. और आज हम बनाएंगे इस वेलवेट के कपड़े से प्लाजो और बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको ये प्लाजो बनाना सिखाऊंगी। तो देखिए, कपड़े को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और इसके लिए एक मीटर कपड़ा जो है वो बहुत होता है प्लाजो बनाने के लिए, क्योंकि इसका जो अर्ज़ होता है वो बहुत बड़ा होता है। और अब डबल फोल्ड मैंने इसको कर लिया है और देखिए ये बंद वाली साइड है, तो इसको हम खुली वाली साइड को इसमें एक और फोल्ड देंगे। डबल फोल्ड करके हम इसको एक और फोल्ड इसमें देंगे। तो ये देखिए, ये खुली वाली साइड है, तो इस साइड आएगा हमारा आसन और यहाँ से हम रखेंगे लंबाई और मूरी। तो सबसे पहले प्लाजो की जितनी आपकी लंबाई है वो आप रख लीजिए और जो इलास्टिक के लिए दो इंच ज़्यादा हमें रखना है, नीचे फोल्ड करने के लिए एक इंच हमें ज़्यादा रखना है। तैयार लंबाई से तीन इंच हमें इसमें कपड़ा ज़्यादा रखना है। तो ये देखिए, इस तरह से अब इसकी लंबाई हम रख लेंगे। और अब यहाँ से हमें रखनी है मूरी। तो मूरी आप अपने हिसाब से रख सकते हो, आठ इंच, नौ इंच या दस इंच तक ही होती है। तो ये देखिए, यहाँ से मैंने ये नौ इंच की मूरी इस तरह से रख ली। और अब हमें आसन रखना है, तो आसन हम रखेंगे यहाँ से खुली वाली साइड से हमें आसन रखना है। तो आसन मैं इसका सोलह इंच ले रही हूँ, ये देखिए इस तरह से, क्योंकि ये डबल एक्सेल प्लाजो है। तो इस तरह से मैंने ये सोलह इंच में इसका आसन लंबाई में ले लिया। और अब हमें आसन की गुलाई देने के लिए दो इंच जो है वो अंदर की साइड इस तरह से लेना है और दो इंच जो है हमें यहाँ अंदर की साइड से लेना है और सीधी लाइन इसमें ड्रॉ कर देनी है सोलह इंच तक। और अब यहाँ पे हम आसन की गोलाई दे लेंगे। तो इस तरह से हमें आसन यहाँ पे बनाना है। बस ये ध्यान रखना है कि खुली वाली साइड को हमें आसन बनाना है। और अब हम ये देखिए, यहाँ आसन की गुलाई से जहाँ तक हमने मूरी अपनी रखी थी ना नौ या दस इंच तक, तो वहाँ तक अब हमें इसको इस तरह से मिलाना है। आप यहाँ पे हल्की सी गुलाई भी दे सकते हो। तो फिर इसको अब चलिए अब हम कट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ से मैं आसन की गुलाई से इधर को पहले हम इस तरह से कट कर लेंगे। और प्लीज़ फ्रेंड्स, वीडियो में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करके आप ऑल पे क्लिक करिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो जल्दी से मिल जाए। तो अब देखिए यहाँ मूरी से भी अब हम कट कर लेंगे और ये कपड़ा थोड़ा सा ऐसे है तो इसमें मार्किंग के निशान जो है वो बिल्कुल भी नहीं दिखे, पर मैंने आपको पूरा नाप अच्छे से बता दिया है। और अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको हमें स्टिच किस तरह से करना है। तो देखिए सबसे पहले तो हमें कपड़ा खोलने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से हम इसके आसनों में सिलाई लगा लेंगे और फिर यहाँ से हमें इसको फोल्ड करना है, इसमें हम इलास्टिक लगाएंगे और नीचे से फिर हमें इसकी मूरी इस तरह से फोल्ड करनी है। तो सबसे पहले हमें यही काम करना है। और वेलवेट के कपड़े को सिलने के लिए आप ना चौदह नंबर या ग्यारह नंबर की सुई का इस्तेमाल करें।
तो ये देखिए, इसको मैंने इतना स्टिच कर लिया है। नीचे मूरी में भी मैंने इस तरह से सिलाई लगा ली है और आसन को भी मैंने जोड़ लिया है। और अब हमें यहाँ पे इसमें इलास्टिक लगाना है और इलास्टिक का जो है हमें जितनी हमारी कमर है उसमें से हमें दो इंच या ढाई इंच माइनस करना है, तो इतनी हमें इलास्टिक लेनी है। और फिर इस तरह से इसको हम यहाँ पे इलास्टिक इसमें लगाएंगे। और इलास्टिक जोड़ने का तरीका मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से हमें जोड़नी है। ये देखिए, एक के ऊपर एक रख के हमें इलास्टिक में इस तरह से सिलाई इसमें लगानी है और ऐसे इलास्टिक को जोड़ते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमें एक के ऊपर एक इलास्टिक रखनी है और फिर इसमें सिलाई लगानी है और फिर इलास्टिक को पूरा हमने जोड़ के इसमें लगानी है। बहुत आसानी से इसमें इलास्टिक लग जाती है। और इलास्टिक लगाने का तरीका मैंने अपनी पिछली कई वीडियो में शेयर किया है। तो इस तरह से देखिए पूरा प्लाजो हमने स्टिच कर लिया है और बहुत सिंपल तरीके से आप वेलवेट के कपड़े से प्लाजो सिल सकते हो। बस आपको सुई जो है वो ग्यारह नंबर या चौदह नंबर की ही इस्तेमाल करें। और अगर आप इसमें सोलह या अठारह नंबर की सुई इस्तेमाल करोगे तो आपका कपड़ा फट सकता है। तो बस आज की वीडियो मेरी यही है। अगर आपको मेरी ये प्लाजो की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड thanks for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।